हाय गाइस, स्वागत है एक और नया वीडियो में। जो जैसे कि मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि पूरा मैं सीरीज चलाऊंगा। मेरा कोशिश ये रहेगा कि डेली एक वीडियो डालने का या दो तीन दिन में एक वीडियो डालने का, क्योंकि मैं थोड़ा बहुत ज़्यादा बिजी रहता हूँ। आज की जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है, बेसिक चीज़ें हैं, मैं डिस्क्राइब कर रहा हूँ। मैं इस बुक, बुक को फॉलो करता हूँ, आप लोग भी इस बुक को फॉलो करिए। अगर आप लोगों के पास नहीं है तो फिर आप आ, मेरे को मैसेज करिए, मैं आप लोगों को पीडीएफ भेज दूंगा और गाइडेंस दे दूंगा। फ्रंट पेज पे आना दोबारा। तो मैं ये बुक है ना, ये बुक आप लोगों को मिल जाएगा। ऐसे तो थोड़ा महंगा है, थोड़ा महंगा है, तीन चार हज़ार रुपये का पड़ जाता है इंडियन में। इतना पैसा आप लोग खर्चा कर, मत करो, मैं फ्री में आप लोगों को दे दूंगा। और सीधा अभी टॉपिक पे जाते हैं और चैनल को शेयर करो, सब्सक्राइब करो, बने रहो हमारे साथ। हाय गाइस, तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, <clears throat> अभी कंप्यूटर के स्क्रीन पे दिखा देता हूँ। सो, आप लोगों को जो लोग पहले शुरुआत कर रहे हैं रेडियोग्राफी की, कोई भी मेडिकल की कोर्स शुरू कर रहे हो, आप पढ़ाई शुरू कर रहे हो, तो आपको ये कुछ चीजें हैं जो रेडियोग्राफी के रिलेटेड है, बहुत बेसिक है, जो आप लोगों को पता होना चाहिए। सबसे पहले देखो, ये एनाटॉमिकल पोजीशन होता है, आपको पता ही होगा। एनाटॉमिकल पोजीशन ऐसा होता है, palm up, facing, facing forward, ये anterior aspects of body, posterior aspects of body, ये <clears throat> ये लेटरल साइड है, ये आर्म का दिखाया हुआ है। तो ये सारे चीजें आपको इस बुक में मिल जाएगा। इसको बोलते हैं क्लार्क की पोजीशनिंग बुक। इस वाले बुक में आपको सारे चीजें मिल जाएगा। जिनको किसी भी चीज की डाउट है इस बुक को आप फॉलो करिए। ये बहुत ही गोल्डन बुक है मेरे हिसाब से, जो लोग रेडियोग्राफी शुरू करने जा रहे हैं अपने करियर में और जो लोग रेडियोग्राफी शुरू कर रहे हैं। तो अभी चलते हैं अगले पेज पे। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बेसिक दिखाता हूँ कुछ चीजें जो यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पे एक आ, आ, पिक्चर है जिसमें दिया हुआ है sagittal plane, coronal plane and axial plane. ये तीन चीज की इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप लाइफ में रेडियोग्राफी करियर में आगे बढ़ोगे, x ray, ct scan, MRI कुछ भी करोगे, अल्ट्रासाउंड करोगे, ये प्लेन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको एमआरआई में, ct scan में, क्रॉस सेक्शन में तो डेली यूज है। तो आपको ये पता होनी चाहिए कि सेजिटल प्लेन क्या होता है, कोरोनल प्लेन क्या होता है, एक्सियल प्लेन क्या होता है। सेजिटल प्लेन है कि बॉडी को, अगर आप ऐसे बॉडी को दो हिस्से में डिवाइड करेंगे, राइट एंड लेफ्ट हाफ में, उसको सेजिटल प्लेन बोलते हैं। और जो प्लेन बॉडी को एंटीरियर पोस्टीरियरली मिड लाइन के बराबर डिवाइड कर रहा है उसको बोलते हैं कोरोनल। और बॉडी को अप एंड डाउन दो पोर्शन में जो प्लेन डिवाइड करता है उस प्लेन को कहते हैं एक्सियल प्लेन। ठीक है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो, हालांकि इन्होंने एमआरआई की पिक्चर लगा रखी है इस बुक में, इसको बोलते हैं एक्सियल प्लेन। यहाँ पे आप देख सकते हो एक ब्रेन को इन्होंने ऐसे एक्सियली दो ऊपर ही नीचे के हिस्से से दो डिवाइड करा हुआ है, इसको बोलते हैं एक्सियल। ऐसे कॉर्नल देख सकते हो आप, इस ब्रेन को इन्होंने ऐसे काटा है जैसे कि प्लेन, जिस प्लेन बॉडी को एंटीरियर पोस्टीरियरली डिवाइड कर रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसको सेजिटल प्लेन बोलते हैं, ये बॉडी को राइट एंड लेफ्ट हाफ में डिवाइड करता है। तो ये बेसिक Planes है जो रेडियोग्राफी में डेली बेसिस में यूज होता है, इसको कभी मिस नहीं करना। इस चीज को आप डिटेल में पढ़ो। इस बुक की, ये क्लर्क की पोजीशनिंग बुक है, इस बुक में आप जाओ, पोजीशनिंग टर्मिनोलॉजी को पूरा याद कर लो, जिंदगी भर काम आएगा। मैं बता रहा हूँ, शुरू के दिन से जितनी दिन जिंदगी में आप लोग रेडियोग्राफी करोगे उतने दिन ये काम, काम आएगा। उसके बाद यहाँ पे कुछ पोजीशनिंग दिया हुआ है, आप देख सकते हो। ये लेटरल है, प्रोन पोजीशन है, सुपाइन पोजीशन है, ये, अ, patient, uh, patient standing anterior aspect of the thorax against the vertical oblique, इसको एंटीरियर एस्पेक्ट थोरैक्स लगा के खड़ा है। तो ये सारे चीजें इसमें आपको मिल जाएगा। यहाँ पे सारे चीजें हैं, डिकोबिटस, ये लेटरल डिकोबिटस, प्रोन, सुपाइन, ये सारे पोजीशन इस पे है। आपको एक बार बस रीडिंग करना है और इस पिक्चर्स को देख के याद रखने, और आपको इनकी डेफिनेशन भी पता होनी बहुत जरूरी है। ठीक है, चलते हैं अगले पेज के ऊपर। ठीक है, अगले पेज पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि यहाँ पे आप देख सकते हो इन्होंने दिया है फ्लेक्शन एक्सटेंशन, अ, और कुछ टर्मिनोलॉजी यहाँ पे आप देख सकते हो, एबडक्शन, एडक्शन, ये सारे क्या है और क्यों इंपॉर्टेंट है रेडियोग्राफी के फील्ड में आप लोगों को बताना चाहूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि बहुत सारे x ray हम करते हैं जिसमें डायनामिक एक्सरेज होते हैं, जैसे सर्वाइकल स्पाइन हो गया, सर्वाइकल स्पाइन का हम फ्लेक्शन एक्सटेंशन x ray भी करते हैं, लंबर स्पाइन का भी हम फ्लेक्शन एक्सटेंशन करते हैं। अगर आपको पता ही नहीं है कि फ्लेक्शन एक्सटेंशन क्या, क्या चीज है, फिर आप, अ, फ्लेक्शन एक्सटेंशन x ray कैसे करोगे? तो ये जानना बहुत जरूरी है। दूसरी चीज में जैसे लिखा हुआ है यहाँ पे डोर्सीफ्लेक्शन, प्लांटर फ्लेक्शन, तो डोर्सीफ्लेक्शन आपकी जो फीट है उसको आपकी तरफ खींचना, उसको बोलते हैं डोर्सीफ्लेक्शन। आपकी तरफ से दूर, दूर की तरफ, मतलब ऐसे दूर, मतलब क्या बोलूं उसको मैं, ऐसे वापस नीचे की तरफ करने को बोलते हैं प्लांटर फ्लेक्शन, मतलब away from the body, away from the mid line. और यहाँ पे आप देख सकते हो शोल्डर का फ्लेक्शन एक्सटेंशन दिखाया गया है, यहाँ पे हिप जॉइंट का एडक्शन और एबडक्शन दिखाया गया है, हैंड का भी दिखाया गया है, supination, pronation, inversion, eversion, inversion, ये सारे चीजों आपको इसमें एक्सप्लेन करने की कुछ चीजें नहीं है, ये आप एक बार पढ़ो, एक बार देखो, इसको देख के याद रखने की कोशिश करना, इसको भूलना नहीं है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है ये। ठीक है, यहाँ पे भी कुछ पोजिशनिंग दिखाया गया है, जैसे right lateral erect standing, so right lateral क्या, क्या होता है, लेफ्ट लेटरल क्या होता है। तो मेरा ये इस क्लास का मकसद ये है कि आप लोगों को प्लेन और पोजीशनिंग क्या समझाना है, क्योंकि ये आगे जितने भी क्लासेस होंगे, जितने भी पढ़ाई आप करने जाओगे आगे, इसमें डेली मेंशन होगा, तो फिर बार-बार मेंशन करना मुश्किल होगा। आप एक ही बार में इस सारे चीज को याद कर लो। जो लोग नए हैं, जो लोग पुराने हैं, उनको भी बहुत इंपॉर्टेंट आने वाली, जो लोग पुराने हैं, उनको पता होगा, जो लोग नए हैं उनको पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये पहले हो गया Planes, ये हो गया पोजीशन टर्मिनोलॉजी, ये हो गया फ्लेक्शन एक्सटेंशन और एडक्शन एबडक्शन। ठीक है, अभी आगे वाले पेज में आते हैं। मैं आप लोगों को यहाँ पे एक चीज दिखाना चाहता हूँ, जैसे ओब्लिक्स होते हैं, ओब्लिक्स, जैसे यहाँ पे आप देखो एक दिखाया लेफ्ट पोस्टीरियर ऑब्लिक। सो ये मान लो ह्यूमन बॉडी है, जैसे ये स्पाइन के हिसाब से आप देख लो, पेशेंट ऐसे तिरछा करके लेटा हुआ है, तो इस तिरछा करके लेटा हुआ पोजीशन को ऑब्लिक पोजीशन बोलते हैं। आप इसकी लाइट राइट साइड से लेटेगा तो राइट ऑब्लिक, लेफ्ट साइड लेटेगा तो लेफ्ट ऑब्लिक, अम, आ, पीछे से होगा तो पोस्टीरियर ऑब्लिक, आगे से होगा तो एंटीरियर ऑब्लिक। ये सारे चीजें इसमें इस वाले बुक में अच्छे से इमेजेस के साथ एक्सप्लेन करा हुआ है। आप इसको गो थ्रू करो, किसी को भी कोई भी कंफ्यूजन है ये वाले पोजीशंस को लेके आप कमेंट सेक्शन में लिखो, मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा। मैं दोबारा मंथ की एंड में एक रिवीजन क्लास लूंगा, उसमें सब बता दूंगा अगर किसी को कोई कोई भी कंफ्यूजन होगा तो। ठीक है, ये हो गया प्लेन पोजीशनिंग एंड ऑब्लिक्स की। अभी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसको भी उस पर पेज पे भी लेके चलते हैं। ये उसी की एडिशंस है, सामने जो प्रोजेक्शन टर्मिनोलॉजी है जो मैंने बताया आप लोगों को, राइट लेफ्ट एंटीरियर ऑब्लिक डिकोविटस, ये सारे पोजीशन इस पे मेंशन करा हुआ है इस वाले पेज में भी। आप इस बुक को सेव करके रख लो, बहुत लाइफ में बहुत काम आने वाला है, विश्वास करिए मेरा। नेक्स्ट, स्टॉप करो कैमरा स्टॉप करो। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने एक स्लाइड लगाई हुई है, जो पेज लगाया हुआ है बुक का। इस पे क्या है, इस पे आ, इसको बोलते हैं बेसिकली इसको बोलते हैं Radiological Landmarks. ठीक है, Radiological Landmarks क्या होता है, जैसे लैंडमार्क्स होता क्या है, लैंडमार्क्स ऐसा होता है कि किसी को कोई अगर एड्रेस बता रहे हो, जैसे बोल रहे हो आप भाई मेरे घर मैं इधर रहता हूँ, आप ऐसे बोलते हो ना रिसेंट लैंडमार्क, मतलब स्कूल के पास, ये हॉस्पिटल के पास है मेरा घर, तो ये क्या होता है, ये होता है सोसाइटी का लैंडमार्क होता है। ठीक है, ऐसे ह्यूमन बॉडी में भी लैंडमार्क्स है, उसको रेडियोग्राफिकल एनाटॉमिकल लैंडमार्क बोलते हैं, और उस चीजों को आपको याद रखना बहुत जरूरी है। ठीक है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज है टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट, उसमें उसके नीचे से ही जो हमारी वर्टिब्रल कॉलम्स है यहाँ से स्टार्ट होती है। ठीक है, यहाँ से स्टार्ट होती है, फिर आपको angle of mandible, cervical vertebra, first rib कहाँ पे है, स्टर्नल नॉच, जैसे यहाँ पे स्टर्नल नॉच है तो स्टर्नल नॉच की सीधा पीछे की तरफ होगा टू थ्री थोरासिक वर्टिब्रा। आप पेशेंट सुपाइन पोजीशन में लेटा हुआ है, आप पीछे देख नहीं सकते हो, तो आप स्टर्नल नॉच पे टच करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि टी टू वर्टिब्रा और टी थ्री वर्टिब्रा उसके लेवल पे है। तो जब आप x ray करोगे, सेंटरिंग करोगे, पोजीशनिंग करोगे, उसमें बहुत हेल्प आएगा। तो ये वाला जो पेज है मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा, इसको प्रिंट आउट निकाल के आपकी स्टडी डेस्क के सामने लगा लो। इतना इंपॉर्टेंट है कि आपको लाइफ में हमेशा याद लगे, याद रखना पड़ेगा और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही जरूरी है। तो आप ये वाला पेज याद रख लेना। ये मैं डिटेल में डिस्क्राइब नहीं कर रहा, इसमें कुछ समझाने वाला कुछ चीजें नहीं है, इसमें याद रखने की बातें हैं। ठीक है, हाय गाइस, तो दोबारा वापस आते हैं। ये वाला जो पेज आप देख रहे हो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। इसमें देखो, स्कल के जब हम x ray करते हैं, जब ct scan एमआरआई करते हैं, जो स्कल का x ray करते हैं, इसमें स्कल की जो अलग प्लान्स है, कुछ Radiological Landmarks है, लाइन्स है, ये याद रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। डेली काम आएगा अगर आप प्रैक्टिस करोगे, एक बिजी हॉस्पिटल में हो, डेली आपको सॉरी डेली आपको याद रखनी पड़ेगी। जैसे यहाँ पे देखो स्कल में कुछ एनाटॉमिकल लैंडमार्क्स उन्होंने बताया, ग्लेबेला, ग्लेबेला में हम डेली एमआरआई की पोजीशनिंग ब्रेन का करते हैं तो लैंडमार्क ग्लेबेला है। ये नेजियन है, इंफ्रा ऑर्बिटल लाइन है, और यहाँ पे देखो आप ऑर्बिटोमेटल बेस लाइन, जिसको रेडियोग्राफिकल बेस लाइन भी बोलते हैं, एग्जाम में आता है रेडियोग्राफिकल बेस लाइन का दूसरा नाम क्या है और ये कहाँ पाया जाता है। और जैसे यहाँ पे देखो interpupillary, interpupillary line, mid sagittal plane, infra orbital line, so ये सारे चीजें इस पे दिया हुआ है। और आप लोग इस पेज का, इस पेज का भी प्रिंट आउट निकाल के आपकी स्टडी डेस्क पे लगा लो, जो लोग पढ़ाई कर रहे हो डेली याद रखने की चीजें हैं, आपको बार बार जरूरत पड़ेगा, तो ये सारे चीजें हैं, स्किप नहीं करना है, याद रखना है। और मैं अगले वीडियो में मिलूंगा आप लोगों को एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके। आप लोग मुझे सजेस्ट कर सकते हो कौन सी टॉपिक में आप लोगों को वीडियो चाहिए, कमेंट करो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो है यार, आप मेरे, मैं जितना एक्सपेक्ट कर रहा हूँ रीच आने का, उस लेवल का रीच नहीं आ रहा, आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो। मैं आप सब लोगों को रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, आप लोगों के जितने की भी कॉलेज की, अ, ग्रुप्स है जहाँ पे रेडियोग्राफी की बातें होती है, आप मेरे चैनल को शेयर करिए। आप लोग ज्यादा शेयर करोगे, ज्यादा व्यूज आएगा, ज्यादा लोग कमेंट करेंगे, तो फिर मेरे को मोटिवेशन मिलेगा, मैं और वीडियोस बनाऊंगा। हालांकि डे टू डे लाइफ में मैं बहुत ज्यादा बिजी रहता हूँ, मैं आप, आप, आप लोगों के लिए टाइम निकाल के वीडियोस बनाऊंगा। और अगर किसी को इम्प्रूवमेंट चाहिए, अगर को क्रिटिसिज्म, मतलब किसी को कोई फीडबैक देना है, आप ओपन टू ऑल है, आप मेरे को मैसेज कर सकते हो, जहां जहां आप मेरे को कनेक्टेड है सारे जगह मैसेज कर सकते हो। और ये जितने पीडीएफ से मैं आप लोगों को भेज दूंगा, पर पीडीएफ भेजने के लिए मैंने पहले ही बताया कि आप लोग Instagram में मैसेज करके मेरे को बोलोगे पीडीएफ भेजना, Instagram में फोटो के बिना कुछ नहीं भेज सकते, तो पीडीएफ Instagram में सेंड नहीं होता है, नहीं होता है, नहीं होता है, ठीक है। आप लोग लिंक्डइन पे मैसेज करिए, ईमेल करिए मेरे को, तो ही मैं, मैं कर पाऊंगा। लेकिन फाइल बहुत ज्यादा बड़ा बड़ा है, मेरे को पता नहीं कैसे भेजना है। दो सौ एम बी, तीन सौ एम बी, चार सौ एम बी वो लोग ईमेल में नहीं जाता है। देखता हूँ मैं कैसे करूंगा इसका, मैं कोई हाल निकालता हूँ। अगर किसी के पास कोई आइडिया है तो आप वो भी शेयर कर सकते हो मेरे साथ, ठीक है। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपने ध्यान रखिए, बने रहिए हमारे साथ।